Hello everyone, welcome to IFAS। तो दोस्तों आज के सेशन में हम एरोमेटिसिटी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन से क्या पूछा गया। The reaction that results in the formation of aromatic species are, ठीक है, IIT JAM 2018 का क्वेश्चन है आपका। यहाँ पर आपको कंपाउंड दिए गए भाई, यहाँ पर थ्री मेंबर रिंग है और उसके ऊपर लगा हुआ हेलोजन, उसकी रिएक्शन अगर मैं लिविस एसिड के साथ में कराता हूँ तो लिविस एसिड क्या करेगा भाई, इसके साथ कोऑर्डिनेट करेगा, इसे निकाल देगा। तो यहाँ से मुझे मिलता है three member ring with carbocation, chlorine निकल गया, दोनों इलेक्ट्रॉन्स लेकर गया, तो यहाँ पर कार्बोकटायन मिला। और ये स्पेसिस कैसी है भाई, two pi electron cyclic planar conjugated conjugated. तो ये कंपाउंड कैसा बन गया अभी आपका, एरोमेटिक कंपाउंड बन गया। क्यों भाई, follows Huckel's rule, follows Huckel's rule, four n plus two pi electrons को क्या कर रहा है भाई, फॉलो कर रहा है। अगर मैं बात करूँ सेकंड कंपाउंड में, सेकंड कंपाउंड में क्या दिया गया भाई, यहाँ पर, यहाँ पर एन एच है जो आपका सोडियम हाइड्राइड बेस है। एसिडिक प्रोटॉन कहाँ पर है तो सर, यहाँ पर जो प्रोटॉन्स लगा हुआ ये प्रोटॉन एसिडिक है, तो यहाँ से ये प्रोटॉन पिक करेगा, यहाँ से निगेटिव चार्ज बनाएगा, यहाँ से क्या बना अनायन सी ओ पी एच, और यहाँ पर पी एच और पी एच लगाओ। अब यहाँ पर four n pi electron system से कितना पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम से भाई, फोर एन पाई इलेक्ट्रॉन, ये टू ये टू, टोटल कितने हैं, four n pi electron, four n pi electron cyclic planar conjugated. तो कंपाउंड कैसा होगा, एंटी एरोमेटिक कंपाउंड कैसा होगा भाई, एंटी एरोमेटिक, ठीक है, एंटी एरोमेटिक कंपाउंड। अब यहाँ पर अगर देखिए थर्ड कंपाउंड में, तो यहाँ पर भी सिल्वर है, ब्रोमीन के साथ में कोऑर्डिनेट करके ब्रोमीन को निकाल देगा। तो यहाँ से क्या बनेगा भाई आपको, यहाँ से कंपाउंड बना आपका five member ring with carbocation, ये four pi electrons cyclic conjugated, ये बन गया एंटी एरोमेटिक कंपाउंड, ठीक है। अब यहाँ पर देखो आपको फाइव मेंबर रिंग साइक्लोपेंटाडाइन और उसकी रिएक्शंस करा रहे हैं अब सोडियम, लेकिन सोडियम एक ही दिया है तो यहाँ पर एक ही इलेक्ट्रॉन्स देगा, एक सोडियम है तो एक इलेक्ट्रॉन्स देगा, अगर दो सोडियम रहा था तो यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन्स दे देता, तो यहाँ पर आपको रेडिकल कुछ तो मिलेगा।
ये कंपाउंड एरोमेटिक है क्या? नहीं। तो आपके एरोमेटिक कंपाउंड कौन कौन से है भाई? ए ए कंपाउंड कैसा है आपका? एरोमेटिक, ठीक है। बाकी सब कैसे आपके? नॉन एरोमेटिक या एंटी एरोमेटिक बोल सकते हो आप। Next example, among the following anti aromatic compound is are, ठीक है। अगर आप देखें यहाँ पर पहला कंपाउंड जिसका नाम है पेंटेलिन, पेंटेलिन सिस्टम दिया गया आपको। पेंटेलिन कैसा है भाई? पॉलीसाइक्लिक नॉन बेंजोनाइड कंपाउंड है। और पॉलीसाइक्लिक नॉन बेंजोनाइड कंपाउंड के लिए हम कौन सा रूल यूज करते हैं? फोर एन पाई हकल्स रूल को यूज करते हैं क्या? नहीं। पॉलीसाइक्लिक नॉन बेंजोनाइड है, इसके लिए हम क्या यूज करते हैं भाई? क्रैक्स रूल को। और क्रैक्स रूल क्या बताता है? या तो एरोमेटिक बताएगा, एरोमेटिक कंपाउंड बताएगा, या फिर नॉन एरोमेटिक कंपाउंड बताएगा। यहाँ पे यहाँ से तो हम एंटी एरोमेटिक के बारे में कुछ बता ही नहीं सकते, तो ये एंटी एरोमेटिक कंपाउंड हो सकता है क्या? नहीं, ठीक है। पहला ऑप्शन तो ऐसे ही एलिमिनेट हो गया। सेकंड अगर कंपाउंड की बात करें तो यहाँ पर sir four n pi electron system है, ठीक है, साइक्लिक है, प्लेनर है, कॉन्जुगेटेड है, साइक्लिक, प्लेनर, कॉन्जुगेटेड। तो ये कंपाउंड कैसा होगा सर? एंटी एरोमेटिक कंपाउंड होगा, एंटी एरोमेटिक, ठीक है, एंटी एरोमेटिक कंपाउंड। और अगर मैं इसकी बात करूँ यहाँ पर, यहाँ पर ये एस पी थ्री है, तो ये हो गया नॉन प्लेनर, नॉन प्लेनर, और नॉन प्लेनर जब कंपाउंड रहता है तो ये कंपाउंड कैसा बन गया? Non aromatic, non aromatic compound. अगर मैं थर्ड कंपाउंड की बात करूँ तो यहाँ पर भी फोर पाई इलेक्ट्रॉन्स है, साइक्लिक है, प्लेनर है, कॉन्जुगेटेड भी है, तो ये कंपाउंड भी कैसा है आपका? एंटी एरोमेटिक। यहाँ पर आपको क्वेश्चंस क्या आते हैं? एंटी एरोमेटिक कंपाउंड बताना था। एंटी एरोमेटिक कंपाउंड कौन कौन से आपके? सेकंड एंड थर्ड, ठीक है। बाकी के कौन से आपके? नॉन एरोमेटिक। इसका आंसर क्या होगा? Second and third. Next question देखते हैं। Among the following number of aromatic compound is, यहाँ पर आपको पांच कंपाउंड दिए गए जिसमें आपको बताना है नंबर ऑफ एरोमेटिक कंपाउंड कितने, और ये क्वेश्चन है आपका IIT JAM 2017 का। देख लेते हैं यहाँ पर एरोमेटिसिटी के लिए क्या कंडीशन है भाई। एरोमेटिसिटी के लिए एक बार देख लेते हैं यहाँ पर। ऑल एटम पहले तो साइक्लिक होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में all atoms are sp2 hybridize, all atom sp2 hybridize means यहाँ पर प्लेनर फॉर्म होना चाहिए, that is planar cyclic resonance.
हकल्स रूल को क्या करना चाहिए भाई, फॉलो करना चाहिए। हकल्स रूल फॉलोज। यहाँ पर फर्स्ट कंपाउंड में अगर देखो तो यहाँ पर मुझे सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स दिखाई दे रहे। ये वाला कैसा है, एस पी टू प्लेनार है, कॉन्जुगेटेड है, तो ये कंपाउंड कैसा होगा भाई आपका, एरोमेटिक। यहाँ पर भी देखो इसके दो, इसके दो, इसके दो, बाकी के सभी आपके कार्बन कैसे एस पी टू हाइब्रिडाइज है। यहाँ पर ये कंपाउंड भी कैसे है, six pi electrons aromatic compound. अगर मैं थर्ड कंपाउंड की बात करूँ तो यहाँ पर बोरॉन की आपकी हाइब्रिडाइजेशन क्या है, एस पी टू, पैरेलल प्लेन में S P two hybridise vacant P की वजह से। कितने पाई इलेक्ट्रॉन्स है, फोर पाई इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है, तो ये कंपाउंड कैसा होगा, aromatic, sorry anti aromatic. Four pi electron system को फॉलो कर रहा है। तो फोर्थ कंपाउंड की अगर बात करूँ तो यहाँ पर कितने पाई इलेक्ट्रॉन्स है भाई गिन लो। यहाँ पर ये दो, ये दो, ये दो, ये नाइट्रोजन के लोन पेयर कॉन्जुगेशन में इन्वॉल्व है क्या, नहीं, तो वो पाई इलेक्ट्रॉन्स काउंट होंगे नहीं। यहाँ पर कितने पाई इलेक्ट्रॉन्स है, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स है, तो ये सिस्टम भी सर एरोमेटिक है। और अगर मैं बात करूँ इसके इसके सल्फर के लोन पेयर कॉन्जुगेशन में इन्वॉल्व है, तो यहाँ पर भी सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स है, तो ये भी कंपाउंड कैसा है, एरोमेटिक। तो कितने कंपाउंड निकल कर आए हमारे एरोमेटिक, ये एरोमेटिक है वन टू थ्री एंड फोर। आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, number of aromatic compound is four. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पर। Among the following the number of molecules that are that are aromatic is, ठीक है, तो यहाँ पर आपको कंपाउंड दिए गए, उसमें आपको बताना है कि कौन कौन से कंपाउंड आपके एरोमेटिक कंपाउंड। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, इसे नंबरिंग दे देता हूँ, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। ठीक है, यहाँ पर फिफ्थ, सिक्स, सेवन और यहाँ पे एट। तो फर्स्ट कंपाउंड आपका कैसा है, फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ। फर्स्ट और थर्ड और फोर्थ में अगर बात करें तो यहाँ पर कौन सा रूल यूज होता है, क्रैक्स रूल। ठीक है, और क्रैक्स रूल होने के लिए, फॉलो करने के लिए क्या कंडीशन है, पॉलीसाइक्लिक नॉन बेंजोनाइड कंपाउंड होना चाहिए, है भाई सब में polycyclic non benzenoid compound, polycyclic non benzenoid compound होना चाहिए।
तो यहाँ पर ये भी पॉलीसाइक्लिक है, ये भी पॉलीसाइक्लिक नॉन बेंजोन है, कोई भी बेंजीन रिंग आपको कंपाउंड में प्रेजेंट नहीं दिखेगी, ठीक है। दूसरी कंडीशंस क्या होती है, C two axis should be present, C two axis should be present, C two axis should be present. यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर सी टू एक्सिस प्रेजेंट है, यहाँ पर अगर बात करूँ तो यहाँ से सी टू एक्सिस प्रेजेंट है, यहाँ पर बात करूँ हेप्टेलिन सिस्टम में तो यहाँ से सी टू एक्सिस प्रेजेंट है। तो तीन कंपाउंड जो आपके first, third and fourth compound था, सब में सी टू एक्सिस प्रेजेंट। अब अगर सी टू एक्सिस प्रेजेंट है तो यहाँ से आपको क्या करना है, नंबर ऑफ पाई बॉन्ड को कैलकुलेट करना है। नंबर ऑफ पाई बॉन्ड कितने हैं, अगर उसमें से आप माइनस करते हो, अगर उसमें से आप माइनस वन करते हो तो यहाँ से आपको दो नंबर मिलेंगे। दो पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है भाई, या तो इवन मिल सकता है या फिर आपको ऑड मिल सकता है। अगर इवन मिलता है तो क्या पॉसिबिलिटी होंगी, एरोमेटिक, नॉन एरोमेटिक। यहाँ से तो आप एंटी एरोमेटिक तो बता नहीं सकते, यहाँ से दो ही पॉसिबिलिटी है, या तो कंपाउंड एरोमेटिक हो सकता है या फिर नॉन एरोमेटिक। तो यहाँ पर अगर इवन नंबर ऑफ अगर पाई बॉन्ड माइनस वन आ जाता है और अगर नंबर आ जाता है इवन, इवन अगर नंबर आता है तो उसके लिए हमारा कंपाउंड रहेगा एरोमेटिक, और अगर ऑड नंबर आ जाता है तो उसके लिए कंपाउंड रहेगा नॉन एरोमेटिक, ठीक है। समझ में आया, यहाँ तक क्लियर है। अब देखो यहाँ पर, यहाँ पर नंबर ऑफ पाई बॉन्ड कितने हैं, यहाँ पर four, four minus one, four minus one आ रहा है थ्री। कंपाउंड कैसा बन गया, थ्री नंबर कैसा है, ऑड। ये कंपाउंड कैसा बन गया आपका, नॉन एरोमेटिक, ठीक है। ये कंपाउंड बन गया नॉन एरोमेटिक। अगर थर्ड कंपाउंड की बात करें तो यहाँ पर कितने पाई बॉन्ड है आपके, पाँच, five minus one, five minus one आ जाता है आपका फोर, और फोर कैसा इवन, तो ये कंपाउंड कैसा बन जाएगा आपका, इवन नंबर है तो ये कंपाउंड बन जाएगा एरोमेटिक। इसलिए जो एजुलिन है इसका नाम क्या है, azulene. Azulene shows aromatic nature. Heptalene का देखें, अगर सेवन मेंबर अगर कंपाउंड की बात करें तो यहाँ पर कितने पाई बॉन्ड प्रेजेंट है, सिक्स, सिक्स माइनस वन फिर से आ गया आपका ऑड, तो ये कंपाउंड भी कैसा होगा, नॉन एरोमेटिक, ठीक है। ये तीन कंपाउंड को हम क्रैक्स रूल से सॉल्व करें, ठीक है। अब आती है भाई सेकंड कंपाउंड की। सेकंड कंपाउंड कौन सा है आपका, साइक्लो ऑक्टाटेट्राइन, जिसे हम सीओटी के नाम से जानते हैं। और जो ये कंपाउंड होता है ये नॉन प्लेनर टब शेप में प्रेजेंट रहता है। तो ये कंपाउंड कैसा है, अगर नॉन प्लेनर होगा तो ये कंपाउंड बन जाएगा नॉन एरोमेटिक।
टब शेप एट मेंबर होने की वजह से ये प्लेनरिटी एग्जिस्ट नहीं करता, नॉन प्लेनर फॉर्म में टब शेप में प्रेजेंट रहता है, जिससे ये कंपाउंड बन जाएगा नॉन एरोमेटिक। अगर मैं बात करूं यहाँ पर देखो अभी सिक्स कंपाउंड टेन पाई इलेक्ट्रॉन से, टेन पाई इलेक्ट्रॉन से इमिड आपका इंडोल, तो ये कंपाउंड कैसा है, एरोमेटिक, ठीक है। यहाँ पर भी आपको टेन पाई इलेक्ट्रॉन्स दिखाई दे रहेंगे, लेकिन यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर जो हाइड्रोजन है और ये, ये हाइड्रोजन है, ये दोनों हाइड्रोजन इतने पड़ोस में होते हैं कि इनके बीच में बहुत ज़्यादा रिपल्शन हो जाता है और स्टेरिक क्लैश की वजह से ये अपनी प्लेनरिटी लॉस कर देता है, खो देता है, तो जिसकी वजह से ये नॉन प्लेनर फॉर्म में चलेगा और नॉन प्लेनर कंपाउंड कभी एरोमेटिक नहीं होते। तो यहाँ पर ये कंपाउंड कैसा बन गया, नॉन प्लेनर, नॉन एरोमेटिक, ठीक है। अगर एट कंपाउंड की बात करें तो यहाँ पर कितने पाई इलेक्ट्रॉन से देख लो, two four six eight ten twelve fourteen, fourteen pi electron से। तो ये सिस्टम भी कैसा है भाई, कॉन्जुगेटेड है, प्लेनार है, फोर आई रेजोनेंस अच्छे तरीके से। फोर्टीन पाई इलेक्ट्रॉन से तो four n pi electron system को क्या कर रहा है, four n two plus pi electrons को फॉलो कर रहा है, साइक्लिक है, प्लेनार है, कॉन्जुगेटेड है। तो ये कंपाउंड कैसा होगा भाई, एरोमेटिक, साइक्लिक, प्लेनार, कॉन्जुगेटेड। तो ये कंपाउंड बन गया आपका एरोमेटिक, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर कंपाउंड नंबर फिफ्थ। यहाँ पर जो कंपाउंड दिया है ना, यहाँ पर, यहाँ पर फुलविन सिस्टम दिया गया, लेकिन यहाँ पर फुलविन सिस्टम क्या है भाई, यहाँ पर एज इट इज कंपाउंड दिया, यहाँ पर आपको अनायन बनाने के लिए नहीं दिया गया, एज इट इज कंपाउंड है, रिजिड कंपाउंड। ये कंपाउंड आपका कैसा हो गया भाई, आपका नॉन एरोमेटिक। यहाँ पर आपको एरोमेटिक कंपाउंड के बारे में पूछा गया था, एरोमेटिक कंपाउंड कौन से निकल कर आया आपके, थर्ड वाला कंपाउंड आया, और उसके बाद देखें तो ये वाला दो, और इसके बाद अगर देखें तो ये वाला, ठीक है। तो यहाँ पर कितने कंपाउंड, यहाँ से एरोमेटिक कंपाउंड निकल कर आए तीन, ठीक है, तीन एरोमेटिक कंपाउंड निकल कर, तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चंस देख लेते हैं भाई, यहाँ पर क्वेश्चंस क्या है, which of the following species are aromatic in nature, ठीक है, देख लेते हैं यहाँ पर। यहाँ पर देखो साइक्लिक है, प्लेनार है, कॉन्जुगेटेड है, प्लेनार है, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स है, ये कंपाउंड कैसा है, एरोमेटिक। टू फोर सिक्स, नाइट्रोजन के लोन पर किसके कॉन्जुगेशन में इन्वॉल्व है, नहीं। सिर्फ पाई इलेक्ट्रॉन्स को काउंट करेंगे, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन से four n plus two pi electrons को फॉलो कर रहा है, कंपाउंड कैसा है, एरोमेटिक, ठीक है। यहाँ पर भी अगर देखें टू फोर सिक्स, ऑक्सीजन के टू लोन पेयर्स, ऑक्सीजन के lone pair of electrons count करेंगे, यहाँ पे सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स, कंपाउंड कैसा, एरोमेटिक।
यहाँ पर देखो two four six eight ten twelve fourteen, fourteen pi electrons means यहाँ पर four n plus two pi electrons को फॉलो कर रहा है, तो ये कंपाउंड भी कैसा है, साइक्लिक है, प्लेनर है, कॉन्जुगेटेड है, ये कंपाउंड बन गया एरोमेटिक। अगर बात करें फोर्थ कंपाउंड की, तो फोर्थ कंपाउंड में क्या दिखाई दे रहा है आपको, फोर्थ कंपाउंड, फोर्थ कंपाउंड में सर यहाँ पर एट पाई इलेक्ट्रॉन्स है, तो ये फोर एन सिस्टम को फॉलो कर रहा है, तो ये कंपाउंड कैसा बन गया, एंटी एरोमेटिक, एंटी एरोमेटिक। तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा, एरोमेटिक, एरोमेटिक कंपाउंड कौन सा होगा आपका, यहाँ पर एरोमेटिक कंपाउंड आपके A B C, A B C, तो correct option is A B C. Next question देख लेते हैं। The correct orientation of dipoles in pyrrole and pyridine is, ठीक है, ये क्वेश्चंस हमने हेट्रोसाइक्लिक में भी देखा था। यहाँ पर आपको दिया गया पायरोल, पायरोल और यहाँ पर है पिरिडीन, ठीक है। पायरोल और पिरिडीन में क्या दिखाई दे रहा है कि सर यहाँ पर दोनों के पास नाइट्रोजन के पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, लेकिन पायरोल की अगर बात करें तो पायरोल की नाइट्रोजन के लोन पेयर ये डीलोकलाइजेशन में इन्वॉल्व है, कॉन्जुगेशन में इन्वॉल्व है, जिसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अगर मैं यहाँ पर इन्वॉल्व करूँ तो इलेक्ट्रॉन्स बॉटम टू टॉप की ओर जाते हुए दिखाई दे रहे हैं, इसका डायरेक्शन कुछ इस तरह से होगा। लेकिन यहाँ पर जो नाइट्रोजन के लोन पेयर है ये परपेंडिकुलर है, लोकलाइज है। कैसे है भाई, लोकलाइज। तो यहाँ पर प्लस एम इफेक्ट तो लग नहीं सकता, तो यहाँ पर नाइट्रोजन रिंग में प्रेजेंट है। दूसरा कौन सा इफेक्ट बताता है, इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम है, ये माइनस आई इफेक्ट भी बता, बता सकता है। तो ये क्या कर रहा है, अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी पुल कर रहा है, माइनस आई लगा रहा है। तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कहाँ आ रही है, टॉप टू बॉटम की ओर आ रही है। हम कह सकते हैं कि इसका एरो का डायरेक्शन कुछ इस तरह से होगा। देख लो ऐसा ऑप्शन, तो ऐसा ऑप्शन कहाँ पर गिवन है आपका, option A, very good. Next, next example, the species compound that are aromatic among the following are, ठीक है। अगर मैं पी कंपाउंड की बात करूं, पी कंपाउंड में कितने पाई इलेक्ट्रॉन्स दिखाई दे रहे हैं आपको, टू पाई इलेक्ट्रॉन्स, कॉन्जुगेटेड है, प्लेनर है, कैसा होगा कंपाउंड, एरोमेटिक। यहाँ पर ये कैसा है, four pi electrons, four pi electron system, तो ये कंपाउंड कैसा बन गया, एंटी एरोमेटिक। आपको एरोमेटिक पूछा है, तो यहाँ पर तो एस पी थ्री हाइब्रिडाइज है, तो ये तो नॉन एरोमेटिक बन गया, नॉन एरोमेटिक, ठीक है। तो हमारा पी सही है, पी सही है, पी यहाँ है, ए यहाँ है, ये ए और सी तो ऐसे ही एलिमिनेट हो गए। अब देखते हैं यस कंपाउंड, ठीक है, यहाँ पर पाई इलेक्ट्रॉन्स को काउंट करो, देख लो, Two four six eight ten twelve fourteen, fourteen pi electrons means यहाँ पर four n plus two pi electrons को फॉलो कर रहा है, तो ये कंपाउंड कैसा होगा? एरोमेटिक। आपका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? पी एंड एस। तो देख लो पी एंड एस यहाँ पर है, क्यू तो आपका एंटी एरोमेटिक है, तो ऐसे ही ये एलिमिनेशन हो जाता है। तो यहाँ पर एलिमिनेशन मेथड भी बहुत अच्छी मेथड है। अगर आपको पूरे ऑप्शंस के आंसर नहीं पता है, सिर्फ कुछ ऑप्शन के आंसर पता है, तो आप एलिमिनेशन मेथड करके यूज करके भी आंसर को फाइंड आउट कर सकते हो। Next question, benzene and दीवार बेंजीन are, IIT JAM 2010 का क्वेश्चन है। इनमें आपको रिलेशंस बताना है भाई, एक बेंजीन है और दूसरा कंपाउंड दीवार बेंजीन है, दोनों में आपस में क्या रिलेशंस है। तो भाई यहाँ पर देखेंगे आप तो यहाँ पर ये बेंजीन और दीवार बेंजीन कैसा है? स्ट्रक्चरल आइसोमर्स। कैसे आइसोमर है? Same molecular formula but different structural form, उसे क्या कहेंगे हम? Structural isomers. Benzene and दीवार बेंजीन कैसे हैं आपस में? Structural isomers. नेक्स्ट कंपाउंड देखते हैं, which of the following compound are aromatic in nature. ठीक है, IIT JAM 2009 का क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको चार कंपाउंड दिए, यहाँ पर आपको एरोमेटिक कंपाउंड बताना है। जैसे आप देखते हो पी कंपाउंड में तो मुझे ये कार्बन दिखाया था एस पी थ्री, तो ये बन गया नॉन एरोमेटिक, नॉन प्लेनर, तो ये कंपाउंड बन गया नॉन एरोमेटिक। सेकंड कंपाउंड की अगर मैं बात करूं यहाँ पर क्यू की, तो यहाँ पर मुझे क्या दिखाया जा रहा है? Six pi electrons planar conjugated, तो ये कंपाउंड कैसा बन गया? एरोमेटिक। आर कंपाउंड की बात करूँ तो यहाँ पर एट पाई इलेक्ट्रॉन्स है, लेकिन याद रखना जब भी सेवन मेंबर रिंग है विथ निगेटिव चार्ज है तो ये कंपाउंड एट पाई इलेक्ट्रॉन्स क्या करता है, होना चाहिए एंटी एरोमेटिक, लेकिन स्टेबिलिटी गेन करने के लिए ये कंपाउंड बन जाता है नॉन एरोमेटिक, नॉन एरोमेटिक। ठीक है, एक आउट ऑफ प्लेन चले जाता है ये वाला कार्बन, इसे आईएमपी करके लिखना। लेकिन हमें एरोमेटिक पूछा गया था तो यहाँ पर ये तो एंटी एरोमेटिक होता है या फिर नॉन एरोमेटिक, लेकिन एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है, हो सकता है पूछ ले। तो यहाँ पर यस कंपाउंड की अगर बात करूँ तो सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स है, प्लेनर है, कॉन्जुगेटेड है, तो ये कंपाउंड कैसा है? एरोमेटिक, एरोमेटिक कंपाउंड है। तो यहाँ पर एरोमेटिक कंपाउंड कौन कौन से निकल कर आए? क्यू एंड एस। ठीक है, तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शंस क्या होगा? D, option D.
नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं भाई यहाँ पर, the value of N for the following molecules according to Huckel's rule. IIT JAM 2007 का क्वेश्चन है। यहाँ पर क्या कर लेते हैं भाई हम पाई इलेक्ट्रॉन्स को काउंट कर लेते हैं, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा सा ये कंपाउंड रॉन्ग आपको स्ट्रक्चर्स बनाकर दिया था, इसे सही कर लेते हैं पहले। या आपको कुछ इस तरह से है, यहाँ पर और एक सिक्स मेंबर रिंग है, यहाँ पर एक सिक्स मेंबर रिंग थी, ठीक है, और यहाँ पर एक सिक्स मेंबर रिंग। यहाँ पर डबल बॉन्ड की जो पोजीशन है वो आपको गलत बताया गया था। यहाँ पर एक बेंजीन, यहाँ पर डबल बॉन्ड होना चाहिए, यहाँ पर होना चाहिए, यहाँ पर और यहाँ पर। अब आपको कैलकुलेट करना है number of pi bond, pi electrons 2 4 6 8 10 12, बराबर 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 गिन रहा हूँ मैं यहाँ पर, ठीक से गिन लेना। यहाँ पर फिर से मैंने गलत बना लिया। यहाँ पर आपका ऐसा कुछ इस तरह से डबल बॉन्ड है जिसे नॉन हकल डबल बॉन्ड कहते हैं, यहाँ पर आना चाहिए, ये यहाँ पर, ये यहाँ पर, अब सही, ठीक है। यहाँ पर ये, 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 और ये जो बीच वाला डबल बॉन्ड है ना, इसे हम काउंट नहीं करेंगे। ये कैसा होता है double bond, non Huckel double, क्योंकि ये जो कॉन्जुगेशन हो रहा है उसके पेरीफेरी में नहीं है, यहाँ पर ये कॉन्जुगेशंस में नहीं है, कॉन्जुगेशंस को डिस्टर्ब कर रहा है। तो यहाँ पर अगर देखें तो आपको कुछ ये वाले जो पाई इलेक्ट्रॉन्स है, ये एक कॉन्जुगेशंस में एक पेरीफेरी में, तो टोटल पाई इलेक्ट्रॉन्स कितने यहाँ पर 14 पाई इलेक्ट्रॉन्स है, और हमारा फॉर्मूला क्या है, फोर एन प्लस टू। तो टू को इधर लेकर आओ, four n is equal to क्या हो जाएगा आपका 14 minus two is equal to twelve, four n है आपका, तो एन इज इक्वल टू क्या हो जाएगा twelve by four is equal to three. यहाँ से आपकी वैल्यू निकल कर आई एन इज इक्वल टू थ्री। आपका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन सी, ठीक है। यहाँ पर डायग्राम अच्छे से देख लेना, यहाँ पर डबल बॉन्ड की पोजीशन से इसे कौन सा डबल बॉन्ड कहते हैं हम, not Huckel pi bond, not Huckel pi bond, ठीक है। यहाँ पर आपके एरोमेटिसिटी के क्वेश्चंस खत्म होते हैं। आई होप आपको सारे क्वेश्चंस अच्छे से समझ में आए होंगे, ठीक है। बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड इजी क्वेश्चंस थे। यहाँ पर हम आज के सेशंस को खत्म करते हैं। Thank you so much for watching and happy learning.